तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने बनाया एक rechargeable soldering iron, जिसे बनाना बेहद ही आसान होगा। इसका आप इमरजेंसी यूज़ में यूज़ कर सकते हैं बिना इलेक्ट्रिसिटी लाइट के भी। अगर आपके यहाँ इलेक्ट्रिसिटी नहीं आती है, कभी-कभी आती है, तो आप इसका इमरजेंसी यूज़ में यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये मोबाइल के चार्जर से ही चार्ज हो जाता है। आप इसको कभी भी चार्ज कर सकते हैं और कभी भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने छोटे-मोटे प्रोजेक्ट्स में वायर वगैरह लगाने के लिए। तो दोस्तों बहुत ही ईजी इसको बनाना होगा। आगे की वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरीके से इसे बनाएंगे। पचास रुपये में केवल ये बनकर तैयार हो जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। तो दोस्तों आप इसकी टेस्टिंग तो देख ही पा रहे हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। कोई भी फेक वीडियो नहीं है, मैं फेक वीडियो नहीं बनाता हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी तरीके से हमारी soldering iron जो है वर्क कर रहा है। कहीं से भी कोई भी वायर आपको नहीं दिख रहा होगा। सीधे इसमें एक बैटरी लगी हुई है, बैटरी की मदद से ही दोस्तों ये चल पा रहा है। इसमें दोस्तों लैपटॉप की ओरिजिनल बैटरी लगी हुई है, जिसकी मदद से काफ़ी अच्छा बैकअप भी देता है। अब जब भी ये डाउन होगा तभी मैं इसे चार्ज कर लूँगा मोबाइल के चार्जर से अपने, और फिर से इसका यूज़ करने लग जाऊँगा। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा soldering iron होने वाला है। अगर आप इसे बनाते हैं अपने घर पर तो बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों आपको इसे बनाना सिखा देता हूँ।
This video is sponsored by Altium 365. Altium 365 is the first open electronic hardware development platform that fosters a secure collaborative design environment that accommodates diverse ECAD file formats. It helps organizations deliver better products faster than ever before. Altium 365 is also helps with designing sharing via web. You can share your PCB design on a web and get feedback from them.
Sharing designs to a mechanical team for a product design, centralized cloud storage and a lot more.
Want to be job ready in electronic designs? Try Altium Student Lab. You can get free access to a Altium Designer and Altium 365. It is a great way to boost your skills and your resume. Just enter your university email to get started for free. Learn real skills and lead to real jobs with Altium Student Lab.
So do try out all these services. Now as you will be getting a free trial version by just clicking link mentioned in the description. तो soldering iron के अंदर सबसे मेन चीज़ होती है उसकी टिप। दोस्तों आप देख सकते हैं टिप बनी बनाई आपको मार्केट में मिल जाती है। ये पचास रुपये की पड़ी है मेरे को। दोस्तों आपकी मार्केट में अलग रेट की मिल सकती है, बट इससे महंगी नहीं होगी। तो इसके बाद हमने एक बैटरी ली है, लिथियम बैटरी, लैपटॉप में से निकाल कर। दोस्तों आप देख सकते हैं बिल्कुल फुल चार्ज है, आपको भी इसे चार्ज कर लेनी है। इसके बाद आपको एक स्विच चाहिए होगा और एक charging कनेक्टर चाहिए होगा चार्ज करने के लिए हमारे soldering iron को। तो दोनों चीज़ आप देख सकते हैं दोस्तों, बटन किसी भी टाइप का आप यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों मैंने एक वायर लिया है और उसके ऊपर से रबड़ की कोटिंग उसकी हटा दी है और soldering iron की जो टिप है उसके ऊपर से इस टाइप से नट खुल जाता है, उसके अंदर हमें ये वायर कस देना है। दोस्तों ये हमारा नेगेटिव वायर होगा और एक ऊपर की साइड जो soldering iron के प्रिंट दे रखा है उस पर पॉजिटिव वायर होगा। वैसे नेगेटिव और पॉजिटिव soldering iron में नहीं होता है, कोई भी वायर आप किसी भी तरफ लगा सकते हैं बैटरी में। अब दोस्तों जो वायर हमने लगाया था उसे हमने एक स्विच में दे दिया है और स्विच का वायर हमारा डायरेक्टली बैटरी में जाएगा। चलिए मैं आपको कनेक्शन फिनिश करके समझा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों हमारे soldering iron के अंदर दो वायर्स हैं, बिल्कुल ही सिंपल कनेक्शन है। एक वायर हमारा स्विच से होते हुए बैटरी के अंदर गया है पीछे की साइड लगा हुआ है। और दूसरा वायर दोस्तों ये देखिए पॉजिटिव वाले सेक्शन पर लगा हुआ है बैटरी के अंदर। और ये दो वायर देख रहे हैं आप दोस्तों बैटरी से निकले हुए, ये वायर्स हमें charging कनेक्टर के अंदर लगा देने हैं। अब लास्ट में बॉडी बनाने के लिए हम यहाँ पर एक इंजेक्शन का यूज़ करने वाले हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं ईजिली आपके स्टोर पर मिल जाता है पाँच रुपये का, और इससे हम बॉडी बनाएंगे अपने soldering iron की। चलिए फटाफट से मैं इसमें फिट कर लेता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं इसके अंदर बैटरी वगैरह मैंने घुसा दी है और यहाँ पर मैंने स्विच चेंज कर दिया। वो छोटा था, ये बड़ा है और बड़ा जलेगा नहीं जल्दी, ख़राब नहीं होगा। और हमारे इंजेक्शन के अंदर जो रबड़ निकली थी ना पीछे की साइड, वो मैंने इस soldering iron के टिप के ऊपर चढ़ा दिया और इसमें ईजिली फिक्स हो जाएगी और हिलेगी डुलेगी नहीं। दोस्तों आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से हमारा जो soldering iron है वो फिट हो चुका है इस इंजेक्शन के अंदर। और हाँ दोस्तों, आपके माइंड में क्वेश्चन होगा रबड़ जलेगी या नहीं। दोस्तों बिल्कुल नहीं जलेगी, क्योंकि ये soldering iron की जो टिप है वो आगे से गर्म होती है। अब दोस्तों मैं इसको पेंट वगैरह करके बिल्कुल नया से चमका देता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से इस पर पेंट लग चुका है और हमारा soldering iron अब चलने के लिए तैयार हो चुका है। तो इतने ही था आज की इस वीडियो में। अच्छी लगी तो लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।